Welcome student, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से हैं। तो हमारे इस सेशन का टॉपिक है ecosystem. तो स्टूडेंट्स, पिछले सेशन के अंदर हम अगर बात कर रहे हैं या पिछले सेशन का एक जायज़ा लें तो हमने जो है पिछले सेशन के अंदर एडप्टेशंस के बारे में पढ़ा था कि किस तरह से लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने सर्वाइवल के लिए एडप्टेशंस अपने अंदर लेकर आते हैं। तो स्टूडेंट्स, चंद किस्मों, चंद किस्म के एडप्टेशंस हम आज भी पढ़ेंगे, चंद किस्म के रवैये हम आज भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के पढ़ेंगे इस ecosystem के थ्रू या इस सेशन के थ्रू कि कौन से ऐसे कुछ रवैये हैं जो मज़ीद उनको सर्वाइवल में हेल्प कर रहे होते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म को, ताकि वो लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए उनकी कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ के लिए हेल्पफुल साबित हो रहे होते हैं। तो आज हम इन्हीं चंद बातों के ऊपर गुफ्तगू करेंगे, बात समझने की कोशिश करेंगे कि कौन से ऐसे प्रोसीजर्स हैं या कौन से ऐसे एटीट्यूड्स हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स के जो उन्हें कंटिन्यूटी ऑफ अ स्पीशी में हेल्प कर रहे होते हैं, यानी उनकी स्पीशी को कंटिन्यूएशन मिले उसमें हेल्प कर रहे होते हैं। तो student, what is an ecosystem? एक ecosystem क्या होता है? Ecosystem is a group of habitats, यानी बहुत सारे हैबिटेट्स जब साथ में मिल जाते हैं तो वो एक ecosystem बना रहे होते हैं। मिसाल के तौर से डेजर्ट, डेजर्ट एक इको, एक हैबिटेट है, एक एक्वाटिक या मरीन या समंदर सी एक जो है वो हैबिटेट है, ग्रासलैंड एक हैबिटेट है, इसी तरह से आर्टिक रीजन्स एक हैबिटेट है। तो ये तमाम हैबिटेट आपस में मिलाकर, ये तमाम कम्युनिटीज़ आपस में मिलाकर एक ecosystem क्रिएट करती हैं जिसमें हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म एक दूसरे पे डिपेंड करता है फॉर their survival needs. अपनी सर्वाइवल नीड्स पूरी करने के लिए हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड कर रहा होता है किसी न किसी सूरत से। तो ये एक ecosystem का तसव्वुर है जहाँ पे बहुत सारे हैबिटेट्स जो है मिलकर एक, एक सिस्टम बनाते हैं, जिसे हम, जिसे हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे सिस्टम्स मौजूद हैं, मिलकर एक कंबाइंड बॉडी बना रहे होते हैं। वो हर एक सिस्टम एक दूसरे को फ़ायदा या फ़ायदा पहुंचा रहा होता है। इसी तरह से ecosystem के अंदर भी हर एक सिस्टम दूसरे सिस्टम को फ़ायदा पहुंचा रहा होता है, डिपेंडेंसी क्रिएट हो रही होती है एक दूसरे सिस्टम के ऊपर, तो फिर मिलकर एक ecosystem क्रिएट हो रहा होता है। तो स्टूडेंट्स, ये तो रहा ecosystem क्या था, क्या चीज़ें थी। अब हम अपने दूसरे सवाल की तरफ चलते हैं कि हमारा दूसरा सवाल ये था कि कौन से ऐसे एटीट्यूड्स हैं या कौन से ऐसे रवैये हैं जो लिविंग ऑर्गेनिज्म को अपनी स्पीशी को कंटिन्यूएशन में रखने में हेल्प कर रहे होते हैं। तो पहली चीज़ जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे कंपटीशन की। कंपटीशन क्या होता है? अगर हम अपना तसव्वुर देखें या कंपटीशन अल्फाज के मायने की तरफ जाएं तो मुकाबले को हम कहते हैं कंपटीशन। लेकिन असली ज़िंदगी के अंदर, असल ज़िंदगी के अंदर जहाँ पे सर्वाइवल जो है वो इंसान का लगा हुआ हो, तो वहाँ पे किस किस्म का कंपटीशन होता है? तो होता क्या है कि नेचर ने एक महदूद तादाद के अंदर जो है वो फूड रखा है या सर्वाइवल नीड्स पूरी करने के रिसोर्सेज महदूद तादाद में, अगर हम किसी भी चीज़ की बात करें तो एक महदूद तादाद में रखी है। तो जो लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने आप को उस नीड्स को पूरा कर लेते हैं, अपने फूड को ले लेते हैं। जैसे अगर मैं शिकार की बात करूँ तो अगर दो शेर हैं तो एक शेर बहुत अच्छा शिकार करता है, दूसरा नहीं कर पाता, तो वो अपनी सर्वाइवल नीड्स पूरी नहीं कर पाएगा और मर जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो इन दोनों की कंपटीशन के अंदर वो शेर जीत गया जो अच्छा शिकार कर सकता था। इसी तरह से अगर हम दूसरे की बात, दूसरी चीज़ों की बात करें, दूसरे एनिमल्स की बात करें, तो जो एनिमल्स अपने लिए फूड, दूसरी चीज़ें ला पाते हैं तो वो सर्वाइवल कंपटीशन के अंदर जीत जाते हैं और अपनी नीड्स पूरी कर पाते हैं और अपनी स्पीशी को कंटिन्यू रख पाते हैं और ये एक बैलेंस क्रिएट करता है। फिटेस्ट will survive, survive एक नेचर का कॉन्सेप्ट है कि फिटेस्ट will survive, जो फिट होगा वो सर्वाइव कर जाएगा, जो फिट नहीं होगा वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो ये एक कंपटीशन है, एक हेल्दी कंपटीशन है, ताकि ना स्पीशीज़ बहुत ज़्यादा तादाद, अगर कंपटीशन ना होता इसके भी फ़ायदे हैं। हम सोच रहे हैं ना ये कैसी बात है, ये इसके भी फ़ायदे हैं। अगर सोचें कि कंपटीशन ना होता, अगर डेथ ना होती, सर्वाइव हर, हर स्पीशी सर्वाइव कर रहा होता, तो सोचें नंबर्स कितना बढ़ जाता। सोचें अगर कि शेर है, कीड़े हैं या कोई और जानवर है, वो नंबर्स में कितने हो जाते हैं अगर फिटेस्ट will survive वाला कॉन्सेप्ट ना होता। तो ये कंपटीशन बहुत ज़रूरी है ताकि, और जो इस कंपटीशन को बेहतर तरीके से इस कंपटीशन में परफॉर्म करता है, यानी अपनी सर्वाइवल नीड्स पूरी कर रहा होता है, तो वो सर्वाइव कर जाता है। ये तो एक मिसाल ली हमने, इसी तरह बहुत सी और मिसालें भी हैं जहाँ पे जो है वो अपनी सर्वाइवल नीड्स पूरी कर रहे होते हैं। स्टूडेंट्स दूसरा देते हैं, देखते हैं सक्सेशन, यानी अपने बाद आने वाली चीज़ों के लिए। कहने का एक तो स्पीशी है, यानी स्पीशी के बाद आने वाली जो स्पीशीज़ हैं, इसको थोड़ा एक मिसाल से समझते हैं। एक लैंड, एक पीस ऑफ लैंड की मिसाल लेते हैं जहाँ पे एक वक्त में एक प्लांट उगा करता था, एक स्पीशी उगा करती थी। अब हुआ क्या कि वहाँ पे वो तमाम स्पीशीज़ ख़त्म हो गई, तमाम की तमाम स्पीशी ख़त्म हो गई, पूरा लैंड बैरन हो गया, ख़त्म हो गया। अब वहाँ पे क्या हुआ कि आहिस्ता आहिस्ता दूसरा कोई स्पीशी आया, जाहिर सी बात है वहाँ पे वो स्पीशी आएगा जो जल्दी उगता हो, ताकि वो उस लैंड में सर्वाइव कर सके। तो कोई ऐसा स्पीशी आया जो जल्दी उगता, और फिर इसी तरह से वो स्पीशी पौधे में चेंज हुआ, बेबी प्लांट से फिर अडल्ट प्लांट में, अडल्ट प्लांट से फिर टॉल ट्रीज़ में। फिर वो टॉल ट्रीज़ क्या हो गए कि उनके पत्ते निकल गए और वो पत्तों ने सनलाइट को रोकना शुरू कर दिया ताकि कोई और स्पीशी आके यहाँ ना उग जाए। तो ये सक्सेशन है, किसी एक स्पीशी ने किसी दूसरे स्पीशी की जगह ले ली, इसको हम सक्सेशन का नाम देते हैं। क्योंकि वो स्पीशी इस जगह से ख़त्म हो चुकी थी, इसीलिए एक स्पीशी ने दूसरे स्पीशी की जगह ले ली, तो इसको हम सक्सेशन का प्रोसेस कहते हैं। तो कंपटीशन एंड सक्सेशन, ये दोनों चीज़ें, ये जो दोनों प्रोसीजर्स हैं, ये बहुत ही अहम है। दोनों के दोनों हेल्प कर रहे होते हैं। अगर फ़र्ज़ कीजिए अगर सक्सेशन का प्रोसेस ना होता या सक्सेशन वाला एटीट्यूड ना होता इकोसिस्टम के अंदर, नेचर ने ये डेवलप नहीं करा होता सिस्टम, तो आप सोचे वो पीस ऑफ लैंड ऐसे का ऐसे ही रह जाता और एक वक्त आता कि सब चीज़ें ख़त्म हो जाती। किसी ना किसी चीज़ को तो ग्रो करना था ना, क्योंकि फूड तो चाहिए, ग्रास तो चाहिए, प्लांट तो चाहिए, क्योंकि प्लांट ही एक वाहिद ज़रिया है जिससे हर्बीवोर फिर कांट। ये हम आगे के सेशन में बात करेंगे कि प्लांट की इंपॉर्टेंस क्या है, क्या चीज़ें हैं, लेकिन एक प्लांट ही ज़रूरत है एनिमल्स को ज़िंदा रहने के लिए, हम इंसानों को ज़िंदा रहने के लिए भी प्लांट्स की ज़रूरत होती है, क्योंकि हम ओमनीवोर हैं, हम दोनों चीज़ें खाते हैं, हम जो दोनों चीज़ों को जो है ना वो, अ, कंज्यूम कर रहे होते हैं। तो कंज्यूमर्स के लिए, दूसरे प्लांट्स के लिए, एनिमल्स के लिए, इस बायोस्फीयर को, इस इकोसिस्टम को मेंटेन करने के लिए लिविंग ऑर्गेनिज्म का सर्वाइवल ज़रूरी है और ये दोनों सिस्टम हेल्प कर रहा था। और पता है क्या, कंपटीशन की वजह से जो फिटेस्ट सर्वाइव कर पाता है तो वही एट्रीब्यूट्स नेक्स्ट वाले के अंदर आते हैं और हमें एक फिटेस्ट कम्युनिटी मिल पाती है, जो फिट कम्युनिटी है, जिसमें जो है वो अनफिट लिविंग ऑर्गेनिजम्स की ज़रूरत नहीं है। तो ये दो कॉन्सेप्ट्स थे, दो चीज़ें थी जो एडेप्टेबिलिटी इंसान जो है ना लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर आती हैं, या दो एटीट्यूड्स आप कह लें लिविंग ऑर्गेनिज्म के। तो इस सेशन का स्टूडेंट्स क्विक रिव्यू ले लेते हैं, देख लेते हैं कि इस सेशन में हमने क्या बात करी। तो इस सेशन में हमने बात करी what is an ecosystem. Ecosystem क्या है? Ecosystem is the group of habitats. जब बहुत सारे हैबिटेट्स मिल जाते हैं तो ये इकोसिस्टम क्रिएट कर रहे होते हैं। फिर हमने क्या बात करी स्टूडेंट्स, कंपटीशन की एंड सक्सेशन की। कंपटीशन क्या है कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म अपनी पॉपुलेशन के अंदर बेहतर तरीके से अपनी सर्वाइवल नीड्स पूरी कर पाता है, वो इस उस, उस चीज़ को, उस उस मुकाबले को कंपटीशन का नाम दिया जाता है कि कितना बेहतर तरीके से वो अपनी सर्वाइवल नीड्स पूरी कर पाता है। जिसमें हमने मिसाल ली, जैसे ज़ीब्रा की अगर मैं मिसाल लेता हूँ तो अगर ग्रास लैंड है तो अगर वहाँ महदूद तादाद में ग्रास है तो जो ज़ीब्रा या जो फैमिली ज़ीब्रा की बेहतर तादाद में जो है ना वो ग्रास कंज्यूम कर पाएगी तो वो सर्वाइव कर पाएगी, बाकी स्टारवेशन के प्रोसेस में चले जाएंगे, भूखे रहेंगे तो उनके लिए सर्वाइवल मुश्किल हो जाएगा।
फिर हमने स्टूडेंट्स बात करी सक्सेशन की। सक्सेशन क्या चीज़ है? सक्सेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक लिविंग ऑर्गेनिज्म दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म की जगह ले लेता है। मोस्टली प्लांट्स में मैंने आपको मिसाल दी कि एक पीस ऑफ लैंड की मिसाल फिर मैंने आपको दी। तो स्टूडेंट्स इसी सीख के साथ आज के सेशन का अख्ताम करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के सेशन में आपने बहुत कुछ सीखा होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगले सेशन में आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।